हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 6 अगस्त। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 6 अगस्त 2022 के मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। वीडियो अगर पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों एक जरूरी जानकारी देना चाहूंगा आपको कि टेक्स्ट बुक का तेरी जीत मेरी जीत सेल चल रहा है और इसके तहत आप 400 रुपए में आप पा सकते हो दोस्तों टेक्स्ट बुक का पास, वो भी 14 महीनों के लिए। अगर आप MJT coupon code use करते हो तो आपको मिल जाएगा 20% का डिस्काउंट और ये 20% का डिस्काउंट आप 14 महीनों तक यूज कर पाओगे एक बार कोर्स लेने के बाद। देखिए ग्रुप डी की एग्जाम डेट आ गई है, ग्रुप डी का एग्जाम अब स्टार्ट हो गया है, समझ लो 17 अगस्त से। तो ऐसे में दोस्तों अब आपको करनी चाहिए प्रैक्टिस, mock test सॉल्व करना चाहिए ज्यादा से ज्यादा, और इसमें मार्केट लीडर है टेक्स्ट बुक, इसका आप फायदा उठा सकते हैं। अगर आप MJT coupon code use करते हैं तो आज के लिए आपको मिल रहा है 20% का डिस्काउंट। टेक्स्ट बुक पास सभी एग्जाम्स के लिए है, एक पास सभी एग्जाम के लिए पास। ओके, चलिए बात करते हैं दोस्तों लास्ट के क्वेश्चंस की, कर लेते हैं क्विकली रिवीजन, नहीं तो आप भूल जाओगे। तो पहला क्वेश्चन था कल, सुरेश एन पटेल दोस्तों केंद्रीय सतर्कता आयुक्त यानी सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर बनाए गए हैं। आंध्र प्रदेश कृषि अवसंरचना कोष को यूज करने वाला सबसे ज्यादा यूज करने वाला राज्य बन गया है। OIL ने रंजीत रथ को अपना CMD नियुक्त किया है, चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर। और वहीं भारतीय वायुसेना ने अनाउंस किया है कि MiG-21 को वो 2025 तक दोस्तों रिटायर कर देगा। यहां पर मैं एक माफी चाहता हूं आप लोगों से, कल मैंने 2024 बोल दिया था, एक्चुअली में 2024 से यूज करना बंद हो जाएगा और 2025 में इसको पूरी तरीके से रिटायरमेंट मिल जाएगी, तो यानी 2025 इसका आंसर होगा। फॉर्चून 500 की सूची में, लिस्ट में भारत में सबसे टॉप पर कंपनियों में है LIC। और हाल ही में NV Ramana जी जो कि वर्तमान में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, इन्होंने अपने पद के बाद अगले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के लिए सिफारिश करी हुई है जस्टिस UU Lalit जी का नाम। तो यानी कि ये होंगे अगले भारत के chief justice of India. Okay, Madhya Pradesh ने दोस्तों वहां पर केंद्रीय मंत्री ने 6 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का शुभारंभ किया है, नितिन गडकरी जी ने। वोडाफोन आइडिया के नए अध्यक्ष बना दिए गए हैं रविंद्र टक्कर, कुछ दिन पहले तक ये CEO थे। 2 अगस्त 2022 को दोस्तों अभी हाल ही में लोकसभा ने वन्य जीव संरक्षण संशोधन विधेयक पारित किया है, इसको मंजूरी दे दी है। लोकसभा पर्यावरण मंत्रालय द्वारा 10 और रामसर साइट घोषित कर दिया गया। भारत में टोटल रामसर साइट अब हो गई 64। कुछ दिन पहले 5 ऐड करी गई थी, उससे पहले 2 ऐड करी गई थी। तो ये तो देखिए दोस्तों 10 धन 5 धन 2, ये तो 2022 में ही सब ऐड करी गई हैं। और आज़ादी के अमृत महोत्सव का दोस्तों एक टारगेट है, लक्ष्य है कि 15 अगस्त के पहले पहले 75 रामसर साइट हो जाएं, ठीक है, यानी अभी 11 और जुड़ेंगी। तो ये तो कल के दिन के टॉप 10 करंट अफेयर थे जिनका आपने किया क्विकली रिवीजन। अब बात करेंगे आज के शानदार क्वेश्चंस की, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा दोस्तों, आज की वीडियो जो है ना बहुत ज्यादा डिटेल में है और आज के दिन में जो आज का जो भी क्वेश्चन है उसके बाद उसका एक्सप्लेनेशन रिवीजन पॉइंट्स के साथ है, जबरदस्त वीडियो होने वाली है, तो आप लोग प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। देखिए हमारी टीम की बहुत ज्यादा मेहनत लगती है इसके पीछे, सब लोग मिल करके कंटेंट तैयार करते हैं आप लोग के लिए। ये 10 क्वेश्चन होता है और ये 10 क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट होता है, इसमें फालतू का कोई क्वेश्चन नहीं रहता है, कभी भी फालतू का कोई क्वेश्चन नहीं लिया जाता है। जितने भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन रहते हैं कि जो एग्जाम में आ सकते हैं सिर्फ वही लिया जाता है। यही कारण है कि इस चैनल के जो भी स्टूडेंट होते हैं एक भी क्वेश्चन कभी मिस करके नहीं आते हैं, मतलब आकर के कभी ऐसा नहीं बताते हैं कि आपका सारा का सारा करंट अफेयर वहां पर नहीं आया था या जितने भी करंट अफेयर पूछे गए थे उसमें से 2 करंट अफेयर या 3 करंट अफेयर आपने नहीं पढ़ाया था, ऐसा कभी नहीं होता है। तो आप लोग भी पर्सनल एक्सपीरियंस इसको ले सकते हो, खुद भी तैयारी करके देख सकते हो, चेक कर सकते हो। फिलहाल अब बात करेंगे हम लोग क्वेश्चंस की। देखो आप लोग अगर शेयर करोगे, सपोर्ट करोगे ना, तभी ये चैनल ग्रो होगा। बिना आप लोग के सपोर्ट के कुछ नहीं हो सकता है। मैं तो अपनी तरफ से पूरा का पूरा एफर्ट लगा रहा हूँ, अब आपको भी करना है कुछ। ओके, तो आज सभी लोग प्रण लो कि वीडियो को शेयर जरूर कर दो। देखो मैं इतना फोर्सली कभी कहता नहीं हूँ, लेकिन जब देखता हूँ कि मेरी टीम और हम लोग इतना ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं आप लोग के लिए और फिर भी व्यूज़ उतने ही उतने रह गए हैं जितना बिना मेहनत करे आते हैं, तो फिर कहीं ना कहीं थोड़ा सा मोटिवेशन डाउन होता है। तो आप लोग ऐसा शो कराया करो, उस दिन हमें जरूर फील कराया करो जिस दिन ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन पॉइंट रहा करे, ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल कंटेंट और अच्छे समझ में आ रहा करे, उस दिन कुछ अलग जरूर कर दिया करो, बिना कहे शेयर कर दिया करो उस दिन, ठीक है ना। जिस दिन उस दिन लग जाए मुझे कि हाँ ये चीज़ देने पर जो स्टूडेंट है वो शेयर करते हैं। ओके, चलिए फिलहाल आज की वीडियो देखिए, उसके बाद मजा आएगा, ये सब चीजें तब अच्छी लगेंगी। किस राज्य के लंगट सिंह कॉलेज का astrolabe UNESCO heritage list में शामिल किया गया? तो दोस्तों बिहार का लंगट सिंह कॉलेज है, इसका एस्ट्रोलैब जो है इसे यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल कर दिया गया, यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में, ठीक है ना। या इसे मत समझना कि विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया, नहीं, इसे विरासत स्थल नहीं घोषित किया गया, वर्ल्ड हेरिटेज साइट नहीं घोषित किया गया, बस हेरिटेज लिस्ट में अलग से ऐड किया गया है, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो फिलहाल पटना में देखिए यहाँ का न्यूज है, आर्टिकल है आपके सामने, बिहार कॉलेज है, एस्ट्रोनॉमी कॉलेज है, और 100 साल के बाद इसको, 106 सालों के बाद इसको हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया। 106 साल पुराना ये वेधशाला है, एस्ट्रो लैब है। तो 106 साल पहले ये दोस्तों ब्रिटेन ने 1915 में क्या किया था कि एक दूरबीन, खगोलीय घड़ी, क्रोनोग्राफ और अन्य उपकरणों को प्राप्त किया था और यहाँ पर ला करके दे दिया था कॉलेज में। और इसके बाद 1916 में इसकी स्थापना कर दी गई थी, ठीक है। खगोलीय वेधशाला का काम शुरू हो गया था और 106 साल अब हो गए हैं, 2022 चल रहा है। तो 106 साल के बाद ऐसी स्थिति आ गई, ऐसा वो आ गया कि यूनेस्को हेरिटेज लिस्ट में से शामिल किया गया और ये एक बहुत बड़ी बात है। यूनेस्को के बारे में अगर बात करें तो the United Nations Educational Scientific and Cultural Organization होता है। 1945 में स्थापना हुई थी, 44-45 में। पेरिस में इसका हेडक्वार्टर है, डायरेक्टर जनरल है आंद्रे अजोले। यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इंडियन कितने वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं? तो याद रखना वर्ल्ड हेरिटेज साइट में दोस्तों भारत के 40 ऐसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं, जिसमें से 39वां रामप्पा मंदिर था तेलंगाना का और 40वां था धौलावीरा गुजरात का। क्लियर।
आगे देखते हैं, यहाँ पर बिहार के बारे में आप देखिए, बिहार आप देखेंगे मैप में, यहाँ पर है बिहार, उत्तर प्रदेश के बगल, सबसे ज्यादा नेपाल से अपना बॉर्डर शेयर करता है देशों में, ठीक है ना। पटना इसकी राजधानी है, नीतीश कुमार जी यहाँ के हैं करंट टाइम पर सीएम, ठीक है। और फागू चौहान जो हैं ये गवर्नर हैं, संजय करोल जी यहाँ के चीफ जस्टिस हैं। और गोगा बिल झील, सिमरी बख्तियारपुर झील, जगतपुर झील, ये प्रमुख झीलें हैं। वाल्मीकि नेशनल पार्क प्रमुख नेशनल पार्क है। लोक नृत्य में अगर बात करें तो जाट जटिन, झुमरी डांस, ठीक है ना, ये होता है। और अगर लोक कलाओं में बात करें तो गोदना, गोदना यहाँ की प्रमुख लोक कला है। मधुबनी पेंटिंग भी होता है, मधुबनी पेंटिंग को जीआई टैग भी मिल गया है वैसे, ठीक है, मधुबनी पेंटिंग, ठीक है। बिहार के बहुत सारे प्रोडक्ट को जीआई टैग मिला है, मैं आपको शाम वाली क्लास में रिवाइज करवाया ही हूँ। ओके, जरदालू आम हो गया बिहार का, भागलपुरी जरदालू आम, मधुबनी पेंटिंग, सिलाव खाजा, शाही लीची, बहुत सारी चीजें, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किसने लेजर निर्देशित ATGM का सफल परीक्षण किया? तो अभी हाल ही में laser guided anti tank guided missile का सफलतम परीक्षण किया है डीआरडीओ ने, defence research and development organisation ने। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे, DRDO successfully test fire laser guided anti tank guided missile. अब देखो, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल का मतलब कि कोई जो टैंक होता है दुश्मन का, उसको जाकर के नष्ट करना, ठीक है, एंटी टैंक करना, एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है ये। गाइडेड का मतलब है कि किसी भी मिसाइल को गाइड किया जाए। गाइड किया जाए मतलब अगर आपका जो भी जो टारगेट है ना, वो अगर मूवेबल भी है, मान लो यहाँ पर टारगेट था, आपने लॉक किया, उसके बाद अटैक हुआ, आपका टारगेट खिसक के यहाँ आ गया, तो उसको उस टाइम एट ए टाइम दोस्तों गाइड किया जा सकेगा, यहाँ ना जाकर फिर यहीं पर जाकर के लगेगा, ठीक है ना, तो गाइडेड हुआ। अब बात एक टर्म आ रही है लेजर गाइडेड। लेजर गाइडेड ये अच्छी बात है, मतलब ये एक नई बात है। लेजर गाइडेड मतलब लेजर बीम से दोस्तों गाइड किया जाएगा और फिर बिना आपको मतलब बिना पता चले ये अटैक कर देगा और खतरनाक तरीके से। अब देखो इसकी खास बात ये है कि ये दोस्तों जो अपना जो मेन बैटल टैंक है ना अर्जुन, ये जो कि सबसे ज्यादा यूज करती है भारतीय सेना, इससे ये टेस्ट फायर किया जा सकता है। बख्तरबंद गाड़ियों पर टारगेट किया जा सकता है, उसमें छेद करने की क्षमता रखता है। जो बख्तरबंद वाहन होते हैं उसमें छेद करने की क्षमता रखता है। डीआरडीओ के बारे में थोड़ा जानते चलो। डीआरडीओ की स्थापना दोस्तों 1 जनवरी 1958 को करी गई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। जी सतीश रेड्डी जी इसके डायरेक्टर हैं और strength origins in is in science ये है इसका मोटो। क्लियर है। अगला, आपराधिक प्रक्रिया या पहचान अधिनियम 2022 कब से लागू हुआ? तो दोस्तों ये लागू हो गया है 4 अगस्त से। देखिए ये बहुत पहले ही पास किया जा चुका था। यहाँ पर आप देख पाओगे article, the criminal procedure identification act जो है ये पास किया जा चुका था पार्लियामेंट के द्वारा अप्रैल में ही, इसी साल अप्रैल में ही। लेकिन come into force from थर्सडे, ये थर्सडे से यानी 4 अगस्त से दोस्तों अब पावर में आ गया है, ये पूरा तरीके से लागू कर दिया गया है। ये क्रिमिनल प्रोसीजर ये एक्ट क्या है, तो इसके बारे में जब आया था ये चर्चे में तब भी ये क्वेश्चन लिया गया था और समझाया गया था आपको। देखिए क्या होगा कि भारतीय राष्ट्रीय जो अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो है अब क्या करेगी कि जो भी होंगे अपराधी होंगे उनका डाटा, उनका रिकॉर्ड एकत्र करेगी। एकत्र करने का अधिकार होगा इसको, उसको कलेक्ट करने का, संरक्षित करने का, इस सब का अधिकार इसको दिया जा रहा है। साथ ही साथ अभिलेखों का साझाकरण, डॉक्यूमेंट्स का साझाकरण, ठीक है, आपस में शेयरिंग, ठीक है, इसका प्रसार, विनाश, निपटान, इसके लिए भी अधिकार मिल गया है। माप में दोस्तों उंगलियों के निशान, हथेली के निशान, पैरों के निशान, फोटोग्राफ, आयरिस, रेटिना, स्कैन, जैविक नमूने, उसका विश्लेषण, सब कुछ शामिल है, ठीक है। ये सारा का सारा डाटा जो है वो भारतीय राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो में रहेगा, स्टोर रहेगा। अगर मान लो जैसे कोई केस आता है 10 साल बाद सॉल्व होता है, 20 साल बाद अगर मान लो उसको कोई क्लू मिलता है, वो रिकॉर्ड में जाकर के चेक करेगा तो उसको क्लू मिलेगा और उस अपराधी से मैच करा करके अपराधी की जांच हो सकेगी। ये ऐसा चलता है, ऐसा अमेरिका हुआ, ब्रिटेन हुआ, बड़े बड़े देशों में ऐसा चलता है कि 20-20 साल बाद कोई केस सॉल्व होते हैं, उनका डाटा रखा रहता है और उनसे मैच करा करके किया जाता है, ठीक है। फिलहाल लोकसभा ने अप्रैल 2022 में इसे पारित कर दिया था और अब आप जाकर के लागू कर दिया गया है। क्वेश्चन समझ में आना चाहिए, एक बार क्वेश्चन अगर समझ में आ गया आपको तो आप भूलोगे नहीं जल्दी। अगला क्वेश्चन, सेमीकंडक्टर उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए किस देश ने चिप्स बिल पारित किया? तो दोस्तों सेमीकंडक्टर प्रोडक्शन को बढ़ावा देने के लिए अमेरिका ने चिप्स बिल पारित किया है। चिप्स एक्चुअली में ऐसे ही है जैसे भारत सरकार कोई योजना लॉन्च करती है ना, तो नाम ऐसे रखती है जिसका फुल फॉर्म बनाया जा सके उसी से रिलेटेड, तो ऐसे ही यहाँ पर भी है। अमेरिका ने चिप्स बिल पारित किया है। चिप्स बिल जो होगा दोस्तों ये सेमीकंडक्टर के प्रोडक्शन को बूस्ट करेगा। और जो यूएस है ये क्या कर रही है, pour billions in fight against China, China के खिलाफ लड़ने के लिए बिलियंस खर्च कर रही है। फिलहाल चिप्स बिल के तहत क्या होगा देखिए, चिप्स का फुल फॉर्म होता है creating helpful initiative to produce semiconductor, ठीक है। ऐसा इनिशिएटिव दोस्तों क्रिएट करना, हेल्पफुल इनिशिएटिव क्रिएट करना जिससे सेमीकंडक्टर प्रोडक्शन में बढ़ोतरी लाया जा सके, ठीक है, इसका उत्पादन बढ़ाया जा सके। क्योंकि आप जानते हो इनको भी भरोसा हो गया है कि चाइना जो है ना वो ताइवान पर कब्जा कर ही लेगा। चाइना ताइवान पर कब्जा कर लेगा तो सेमीकंडक्टर थोड़ी देगा अमेरिका को, क्योंकि अमेरिका ताइवान से ही सबसे ज्यादा सेमीकंडक्टर लेता है और ताइवान दुनिया भर के तमाम देशों को सेमीकंडक्टर देता है। ताइवान चाइना का कॉन्फ्लिक्ट क्या है, इसके इतिहास के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो कल ही मैंने बहुत ही खूबसूरत एक वीडियो बनाई हुई है, आप उसको जरूर देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। चाइना ताइवान का इशू बिल्कुल आसान भाषा में आपको समझ में आ जाएगा।
तो फिलहाल सेमीकंडक्टर उद्योग पर केंद्रित है ये जो चिप्स बिल है और यूएस के द्वारा लॉन्च किया गया है। सेमीकंडक्टर से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स हैं जो अभी चर्चे में आए। एक तो ये चिप्स बिल हो गया, दूसरा सेमीकंडक्टर नीति शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य गुजरात बन गया है। इसके अलावा तमिलनाडु सरकार ने दोस्तों सेमीकंडक्टर पार्क स्थापित करने की घोषणा करी है और इसके लिए IGSS ventures के साथ इसने समझौता भी कर लिया है। सेमीकंडक्टर अगर बोलें आपको तो इसका मतलब होता है अर्धचालक। देखो अर्धचालक का क्या मतलब हुआ, अगर जो लोग टेक्निकल बैकग्राउंड से होंगे उनको पता होगा। एक होता है कंडक्टर और एक होता है दोस्तों इंसुलेटर। इंसुलेटर मतलब कि अचालक या कुचालक कहें, या जिसमें धारा नहीं फ्लो हो सकती, करंट नहीं फ्लो हो सकती, कंडक्टर जिसमें फ्लो हो सकती है। सेमीकंडक्टर उसके बीच का टर्म होता है। ये क्या होता है, इसमें ऐसी क्वालिटी होती है कि सामान्य अवस्था में तो इसमें कोई धारा कोई करंट नहीं फ्लो होती, लेकिन जैसे ये टेम्परेचर पाता है तो ये कंडक्टर की भांति, कंडक्टर की तरह से बिहेव करने लगता है, तो वो होता है सेमीकंडक्टर। जनरली जो फोर वैलेंस वाले होते हैं ना जो धातुएं, उन्हीं में क्वालिटी पाई जाती है, सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक, ये सब। अगला, हाल ही में फिनटेक प्लेटफॉर्म भारत पे के नए CFO कौन बने हैं? तो फिनटेक प्लेटफॉर्म भारत पे के नए चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर बन गए हैं दोस्तों नलिन नेगी। नलिन नेगी जी को बनाया गया है CFO। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे, appointed new CFO amid IPO plans. Okay, तो ये रिपोर्ट करेंगे डायरेक्टली जो भारत पे के वर्तमान में CEO हैं सुहेल समीर, इनको रिपोर्ट करेंगे। आपको पता होना चाहिए भारत पे जो है ना, भारत पे ये जबरदस्त कंपनी 2018 में स्थापित हुई, अश्नीर ग्रोवर ने स्थापित किया था। किसने? अश्नीर ग्रोवर ने स्थापित किया था और अभी वर्तमान में वो हटाए जा चुके हैं, इस्तीफा देना पड़ गया है उनको, ठीक है, अश्नीर ग्रोवर। और अभी सुहेल समीर हैं इसके CEO। हालांकि शेयर अभी भी अश्नीर ग्रोवर का है इसमें, ठीक है। तो फिलहाल chief financial officer Nalin Negi ji को बनाया गया है। कुछ और प्रमुख नियुक्तियां जो अभी हाल फिलहाल में हुई हैं उनको रिवाइज कर लेते हैं। BCCI का एथिक्स ऑफिसर विनीत सरन को बनाया गया है। बजराम बेगज अल्बानिया के 9वें प्रेसिडेंट बन गए हैं। ONGC विदेश लिमिटेड के राजर्षि गुप्ता बन गए हैं MD। Sheikh Mohammed Sabah Al Salem ये कुवैत के प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। श्रीलंका के 15वें प्रधानमंत्री होंगे दिनेश गुणवर्धने। सैफ मोहम्मद को दोस्तों FIH का नया कार्यवाहक अध्यक्ष बनाया गया है। पेटीएम गेटवे बीच के CEO Nakul Jain बन गए हैं। संजय अरोरा ये दिल्ली पुलिस कमिश्नर बन गए हैं। अगस्त तानो कुआमे भारत के लिए विश्व बैंक का कंट्री निदेशक नियुक्त किए गए हैं। सुरेश एन पटेल CVC नियुक्त किए गए हैं और रंजीत रथ OIL company का CMD बन गए हैं। अगला, डिजिटल लेन देन के लिए NPCI ने किससे समझौता किया है? तो अभी हाल ही में डिजिटल ट्रांजैक्शंस के लिए NPCI ने National Payment Corporation of India ने दोस्तों IIT Kanpur के साथ समझौता किया हुआ है। क्यों समझौता किया है भैया? तो IIT Kanpur जो है ना, इसके जो स्टूडेंट होंगे या इसके जो एक्सपर्ट्स होंगे, जो समझ लो एक प्रकार से जो टैलेंटेड जो पर्सनालिटी होगी, जो इससे रिलेटेड बिल्कुल एक्सपर्ट होंगे, ट्रांजैक्शन, डिजिटल ट्रांजैक्शन से रिलेटेड, वो सब क्या करेंगे, NPCI में आकर के लोगों को नॉलेज देंगे। नॉलेज कैसे देंगे? डिजिटल पेमेंट सॉल्यूशंस के लिए, ठीक है। NPCI और इसकी सहायक कंपनियों में क्या प्रोडक्ट्स और क्या सर्विसेज प्रोवाइड करी जाए जिससे साइबर सिक्योरिटी को कंट्रोल किया जा सके, इसके लिए ये लोग आइडियाज देंगे, ठीक है। तो IIT के वैज्ञानिक होंगे, समझ लो एक प्रकार से साइंटिस्ट टाइप के ही स्टूडेंट्स होंगे, ठीक है, बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट्स होंगे वो होंगे, और वो जा करके साइबर सिक्योरिटी को लेकर के ये अपना सेमिनार वगैरह देंगे। फिलहाल NPCI के बारे में अगर बात करें तो National Payment Corporation of India होती है, स्थापना 2008 में होती है, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। IIT संस्थानों से जुड़े कुछ क्वेश्चन जान लो। अभी हाल ही में भारतीय भाषा प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने के लिए IIT Madras ने नीलकेणी केंद्र लॉन्च किया है। IIT Madras ही आपको पता होगा दोस्तों, भारतीय रेलवे के साथ समझौता किया है हाइपर लूप के लिए। हाइपर लूप भी लाना चाहती है भारतीय रेलवे और उसके लिए IIT Madras के साथ समझौता की है। IIT Kanpur ने निर्मन त्वरक कार्यक्रम शुरू किया और NIRF ranking में दोस्तों टॉप पर हमेशा की तरह IIT Madras फिर से रहा है। ग्रीनको ने सतत विज्ञान स्कूल स्थापना के लिए IIT Hyderabad के साथ साझेदारी करी हुई है। ये तो कुछ प्रमुख IIT संस्थानों से जुड़े प्रश्न थे। अब बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। प्रधानमंत्री कार्यालय में निदेशक के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो अभी हाल में PMO में, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में दोस्तों निदेशक के पद पर नियुक्त किया गया है किसे? श्वेता सिंह जी को। यहाँ पर आपको इमेज में दिख रहा होगा, ये हैं Shweta Singh. Centre appoints IFS officer Shweta Singh as director of PMO. Prime minister office में इनको नियुक्त किया गया है श्वेता सिंह को। 2008 बैच की IFS officer हैं और अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ कैबिनेट ने इन्हें नियुक्त किया है। ओके, नियुक्ति की तारीख से 3 साल के लिए इनको मंजूरी दी गई है या 3 साल तक के लिए होंगे। PMO के बारे में अगर बात करें प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के, तो दोस्तों 1977 तक इसे प्रधानमंत्री सचिवालय कहा जाता था, प्रधानमंत्री सचिवालय। लेकिन मोरारजी देसाई जी जो आए दोस्तों, इसके बाद इन्होंने नाम इसका बदल दिया। मोरारजी देसाई जी के बाद से इनका नाम चेंज हो गया PMO का, और अब PMO कर दिया गया, यानी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस कर दिया गया है। प्रमोद कुमार मिश्रा जी वर्तमान में PMO के नेतृत्व करता हैं। 1947 में इसे बनाया गया था। अगला, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मिशन भूमिपुत्र का शुभारंभ किया? तो मिशन भूमिपुत्र दोस्तों लॉन्च किया है अभी हाल ही में असम राज्य सरकार ने। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे, Assam CM launches mission Bhumiputra portal. तो असम के सीएम जो हैं हेमंत विश्व शर्मा जी, इन्होंने इसे लॉन्च किया हुआ है दोस्तों। मिशन भूमिपुत्र जो होगा ये छात्रों को डिजिटली ही जाति प्रमाण पत्र जारी करने के लिए एक तरीका होगा, यानी इस पोर्टल के माध्यम से डिजिटली ही जाति प्रमाण पत्र, कास्ट सर्टिफिकेट लोग बनवा सकेंगे स्टूडेंट लोग, ठीक है। तो मिशन भूमिपुत्र शुभारंभ किया गया है असम के द्वारा। अब असम आया है तो असम आप देख पाओगे मैप में, यहां पर है असम, ठीक है ना। असम ऐसा राज्य है दोस्तों, जितने भी यहाँ पर पूर्वोत्तर राज्य हैं सभी से अपना बॉर्डर शेयर किया करता है। दिसपुर यहाँ की कैपिटल है। हेमंत विश्व शर्मा बीजेपी पार्टी से सीएम है, जगदीश मुखी यहाँ के गवर्नर हैं।
क्लियर है। अच्छा, एक चीज और याद रखिएगा, असम में दोस्तों 7 नेशनल पार्क हैं और सातों का नाम मैंने आपको ट्रिक से याद करवाया हुआ था। ट्रिक अगर नहीं याद है तो मैं फिर से बोल दे रहा हूं, आप लोग याद कर लो, इसको डिकोड कर लेना। अगर किसी को पता होगा तो इसको डिकोड करके कमेंट बॉक्स में लिख देना। असम के डिब्रूगढ़ से काजी नाम के मानस आए, राम नाम लय के औरंगजेब को दहिंग पटकाए। ये है ट्रिक, और इसको कोई किसी को अगर आंसर पता होगा तो इसको वहां पर डिटेल में एक्सप्लेन कर देना, बाकी स्टूडेंट पढ़ लेंगे। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने रेपो रेट को बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दिया? तो भारतीय रिजर्व बैंक ने दोस्तों एक बार फिर से रेपो रेट बढ़ा दिया है, और इस बार रेपो रेट कितना बढ़ाया है? इस बार रेपो रेट दोस्तों 0.5 एक बार परसेंट फिर से बढ़ा दिया है। 4.9 था और अब कितना हो गया, 5.4% हो गया है, 5.40% हो गया है टोटल। टोटल अगर बात किया जाए 2022 भर में, तो 2022 भर में दोस्तों एक बार तो इसने 0.5% बढ़ाया, फिर इसको 0.4% और बढ़ा दिया, फिर उसके बाद अभी 5%, 0.5% बढ़ा दिया, टोटल 1.4% बढ़ा दिया है अभी 2022 में ही। रेपो रेट की बात हो रही है, ठीक है ना। तो रेपो रेट यहाँ पर आप देख पाओगे, MPC monetary policy committee hikes repo rate by 50 BPS, ठीक है। 50 BPS मतलब होता है 0.5%, 5.44% टोटल हो गया है। Covid era cuts revise entirely, ठीक है। तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो होता है इसके द्वारा बढ़ाया गया। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या होती है दोस्तों? एक ऐसी कमेटी होती है जिसके द्वारा ही भारत में repo rate, bank rate, reverse repo rate वगैरह डिसाइड करे जाते हैं। इसमें दोस्तों 6 मेंबर्स होते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है। इसकी अध्यक्षता कौन करता है? आरबीआई का गवर्नर करता है, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। इसके अलावा इसमें कितने सरकार के सदस्य और कितने आरबीआई के सदस्य होते हैं? तो 3 गवर्नमेंट के सदस्य होते हैं और 3 आरबीआई के सदस्य होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो अध्यक्षता आरबीआई का गवर्नर ही करता है। फिलहाल रेपो रेट क्या होता है इसको समझिए। तो रेपो रेट भी आपको समझाया गया है दोस्तों। जैसे हम लोग बैंकों से बैंकिंग किया करते हैं, ऐसे ही ये सारी बैंकें जो है ये आरबीआई से बैंकिंग करती हैं। जब आरबीआई से बैंकिंग करेंगी तो मतलब या तो पैसे जमा करेंगी या तो पैसे लोन लेंगी, जैसे हम लोग बैंकों से करते हैं। तो जब ये दोस्तों पैसे जमा करती हैं तब तो इनको इंटरेस्ट मिलता है, लेकिन जब ये लोन लेती हैं तो इनको इंटरेस्ट देना पड़ता है। तो जब ये छोटी छोटी जो बैंकें हैं, जब ये आरबीआई से पैसे लेती हैं, जब ये पैसे लेती हैं तो बदले में जो इनको इंटरेस्ट देना पड़ता है उसे कहते हैं रेपो रेट। क्या कहते हैं? Repo rate. RBI को जो लोग देते हैं परसेंटेज, ठीक है ना, इंटरेस्ट के रूप में। और जब ये पैसे जमा करते हैं और बदले में इनको इंटरेस्ट मिलता है उसे कहते हैं रिवर्स रेपो रेट। क्लियर है ना, सबको समझ में आना चाहिए। तो रेपो रेट अगर बढ़ा दिया है आरबीआई ने, इसका मतलब आरबीआई ने बैंकों के लिए लोन महंगा कर दिया है। जब बैंकों के लिए लोन महंगा हुआ तो बैंक क्या करेगी, ये आम नागरिकों के लिए लोन महंगा कर देगी। आम नागरिकों के लिए लोन महंगा हो गया तो मतलब इसकी परचेजिंग पावर कम हो गई। जब परचेजिंग पावर कम हो गई तो फिर वो अपनी इच्छाओं को दबाने लगा। इच्छाओं को दबाने लगा तो मतलब मार्केट में थोड़ा सा महंगाई पर काबू आ गया। क्यों?
क्योंकि देखिए समझिएगा इस चीज को, अगर लोग अपना पैसा कम खर्च करेंगे तो फिर क्या होगा, सप्लाई में बढ़ोतरी आ जाएगी, डिमांड कम हो जाएगी। लोग अगर कम पैसा खर्च करेंगे तो डिमांड कम हो जाएगी, लोगों की डिमांड कम होगी तो सप्लाई अपने आप ज्यादा हो जाएगी। जब सप्लाई ज्यादा हो जाएगी तो लोग माल निकालने के लिए क्या करेंगे, इसका दाम घटाना शुरू कर देंगे, तो महंगाई पर काबू होगा, ठीक है ना। तो ये चीजें स्टेप लिए जाते हैं आरबीआई के द्वारा। आरबीआई के बारे में ये बच्चों वाला सवाल तो आप जानते ही हो, बाकी चीजें फिलहाल अगला क्वेश्चन एक देख लेते हैं क्विकली से, इससे ज्यादा लंबी ना हो जाए वीडियो। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री समान शिक्षा राहत सहायता और अनुदान, जिसे कहते हैं चिराग, ये योजना शुरू करी है? किस राज्य ने शुरू करी है? तो हरियाणा राज्य सरकार ने शुरू करी है चिराग योजना। देखिए चिराग योजना जो है ना, ये स्कूली बच्चों के लिए है। यहाँ पर आपको आर्टिकल दिया गया है, वैसे ज्यादा पढ़ने ज्यादा समझने की जरूरत नहीं, मैं बहुत आसान भाषा में आपको समझा दे रहा हूँ। देखिए अगर कोई बच्चा है, कोई स्टूडेंट है, वो सरकारी स्कूल में पढ़ रहा है, लेकिन सरकारी स्कूल मान लीजिए टीचर्स वगैरह अच्छे नहीं हैं और वो चाहता है कि कोई अच्छा वहां पर प्राइवेट स्कूल है और उसमें पढ़ाई कर ले, तो यहाँ पर हरियाणा सरकार ने क्या किया है कि उन बच्चों को, ऐसे बच्चों को मदद करेगी कि वो कैसे प्राइवेट स्कूल में जाकर के अपनी शिक्षा कंटिन्यू कर सकें। अब मतलब बहुत अजीब सही योजना है कुल मिलाकर के कि देखो आपको ऐसा करना चाहिए कि आपके जो सरकारी स्कूल हैं उसमें अच्छी पढ़ाई हो, उसमें अच्छी शिक्षा मिले, लेकिन आप तो ऐसा कर रहे हो कि सरकारी स्कूल के बच्चों को क्या कर रहे हो, निजी स्कूल के बच्चों में जाकर साथ में पढ़ा रहे हो, कह रहे हो कि फीस हम दे देंगे। ठीक है, कोई बात नहीं, 700 रुपये प्रति छात्र दोगे छठवीं से आठवीं के लिए, 900 रुपये को दोगे, ठीक है, 9वीं से 12वीं के लिए 1100 रुपये दोगे, ये सरकार देगा, ठीक है, लेकिन बाकी भी चीज़ें तो वहाँ पर लगती हैं, ड्रेस भी लगता है अलग से, उसका खर्च, किताबें उनकी अलग से होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं प्राइवेट स्कूल्स में, ठीक है, बस का खर्च और भी चीज़ें होती हैं, तो उनका तो वहन करना पड़ेगा। यही कारण है कि वहाँ ये योजना लॉन्च होते ही विवादों में आ गई, वहाँ के जो पेरेंट्स हैं वो नाराज हो गए, ठीक है, पेरेंट्स नाराज हो गए। फिलहाल देखा जाता है अब आगे क्या होगा, ये योजना कब तक चलती है कब तक नहीं चलती है। तो इस योजना को चलाया जा रहा है वहां पर हरियाणा सरकार के द्वारा चलाया जा रहा है। फिलहाल कुछ और योजनाएं हैं, उनका क्विकली रिवीजन करेंगे। केरल सरकार ने आंगनबाड़ी बच्चों के लिए अंडा और दूध योजना शुरू करी है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने पुनरुत्थान वितरण क्षेत्र योजना का शुभारंभ किया है। तमिलनाडु सरकार ने मुख्यमंत्री नाश्ता योजना शुरू किया है। छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ यात्रा शुरू करी गई है। असम राज्य में स्वनिर्भर नारी योजना शुरू हुई है और केंद्र सरकार ने सीवर और सेप्टिक टैंक की सफाई के लिए नमस्ते योजना तैयार करी है। यूके ने एविएशन पैसेंजर चार्टर लॉन्च किया है। तो ये सभी योजनाएं थी। हरियाणा के बारे में भी आप बेसिक चीजें जानते ही होंगे, हरियाणा मैप में आप देख पाओगे, यहाँ पर है। चंडीगढ़ इसकी कैपिटल है दोस्तों। मनोहर लाल खट्टर जी बीजेपी पार्टी से सीएम है, बंडारू दत्तात्रेय गवर्नर है और मुख्य न्यायाधीश हैं रविशंकर झा।
क्लियर है बिल्कुल। चलिए, तो ये तो थे दोस्तों आज के दिन के हमारे टॉप 10 करंट अफेयर के क्वेश्चंस। I hope आप लोगों को इन्फॉर्मेशन काफी ज्यादा मिली होगी, वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को प्लीज लाइक और शेयर कर देना, जिससे हम भी खुश हो जाएंगे, हमारी टीम भी खुश हो जाएगी। आप लोग के लिए जो कंटेंट तैयार किया जाता है इसका आपको लाभ मिल रहा है और आप शेयर कर रहे हो, जिससे हम लोग को भी थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। तो आप लोग प्लीज शेयर जरूर कर दीजिएगा, आज रिक्वेस्ट है आपसे, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे हम लोग लास्ट डे के क्वेश्चन की, जो लास्ट डे मैंने आपसे पूछ रखे थे। लास्ट डे मेरा क्वेश्चन आपसे था कि हाल ही में जारी 68वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसने जीता। तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड दोस्तों सूर्या और अजय देवगन दोनों को मिला है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा दोनों संयुक्त रूप से पाए हुए हैं। भारत का पहला 100% लैंडलॉर्ड मॉडल वाला बंदरगाह कौन बना? वो बन गया जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, ठीक है। इस पर मैंने नेशनल फिल्म अवार्ड पर वीडियो बनाई हुई है, आप उसको देख सकते हैं। टॉप 10 कमेंटेटर जो रहे हैं जिन्होंने बहुत ही अच्छे से शानदार तरीके से सबसे पहले डिटेल में आंसर किया, उसमें है RS Walia, Swarneshwar Kumar, Prabhat Khichi, Poonam Agarwal, Gautam Tiwari, Uttam Kumar, Mahendra Hembrom, Rahul Kumar, Ravikant Kumar और रविशंकर। ये लोग रहे थे जिन्होंने टॉप 10 सबसे पहले आंसर किए थे डिटेल के साथ। रामसर साइट में शामिल होने वाला सिरपुर आर्द्रभूमि किस राज्य में स्थित है, और तो ये आपको आज बताना है। और भारत का मुख्य न्यायाधीश अपना इस्तीफा किसे सौंपता है? मुख्य न्यायाधीश के बारे में जो भी पता हो आप पूरा का पूरा लिख सकते हैं, मतलब योग्यताएं और नियुक्ति, इस्तीफा, ठीक है, संन्यास, जो भी चीजें हैं मतलब सब आप बता सकते हैं इसके बारे में। अब इस वीडियो की पीडीएफ की बारी आई है। पीडीएफ कहाँ पर मिलेगी आपको? MJT app पर मिलेगी। जाओ पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड कर लो, क्विज भी सॉल्व कर लेना, जिससे आपको रिविजन करने में आसानी हो जाए। फिलहाल इतना ही रखते हैं वीडियो में दोस्तों, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।